अगनिवीर क्या है लोग कहते हैं अगनिवीर जवानों के लिए स्कीम है अगनिवीर हिंदुस्तान के 90 लोगों के हाथ से पेंशन जीनने का स्कीम है पहले अगर एक योगा आर्मी में जाता था जवान बनता था तो देश उसे कहता था देखिए आपने देश को अपनी जिंदगी दी है हम आपको प्रोटेक्शन देंगे हम आपको पेंशन देंगे केंटीन देंगे और अगर आपको कुछ हुआ अगर आप शहीद हुए तो हम आपको कॉंपनसेशन और शहीद कर दर्शा देंगे यह कमिट्मेंट था हिंदुस्तान की सर्कार का और उसमें जादा से जादा 90 परसेंट लोगें अगनीवीर किया ना बहुत सुंदर दिया अगनीवीर अगर अगनीवीर की सचा ही किया है आपने इंदुस्तान के जवान से पेंशन चीन लिए शहीद का दर्शा चीन लिया कॉंपनसेशन चीन लिए कैंपीन चीन लिए और रिस्पेक्ट चीन लिए और आप सोचते हो कि उसको पतानी लगेगा आप सोचते हो कि उसमें इतनी वह अकल नहीं है कि वह यह बात को समझ जाए कि आप जाएं रिक्रूट्मेंट सेंटर में जाएं सब खली पड़े होई कोई जाना नहीं चाता है क्यूं जाएं दो तरीके के आपने जवान बना दिये हैं एक को आप पेंशन दे रहे हो शहीद का दर्शा दे रहे हो रिस्पेक्ट दे रहे हो और उसी के साथ दूसरा जवान घड़ा है उसका आपने नाम बगल दिया उसको आपने अग्नी भी कह दिया उसकी आपने पेंशन चीन ली उसकी रिस्पेक्ट चीन ली उसकी कैंटीन चीन ली शहीद का दर्शा चीन लिया और आप हिंदुस्तान को कह रहे हो दे हुँआ हम बड़े देश गड़े मंगर यह बाट समझ आती है लोग एक के फ़ले पब्लिक सेक्टर हुआ करता था कि पूरा का पूरा प्राइबिक ताइस करती जिए पहले उसमें रेजरवेशन थी अब पब्लिक सेक्टर गाय कि एक के बाद है के इंके बाद है एक प्राइप रहा है। सक्सेस्पूल प्रेफिर से हम क्यों चल रहे है। प्राइब Urs इंक कर रहा है। पैसे बना रहा है लोगों को रोजगा देन है उसको प्राइबर्टाइज्टेमिन नहीं कहना चाले उसको Be reservation कि आपने उसको अगौद ही Reservation हटा दिया और अजब वहां सेाक टी रिसलिमेशन हटा है कि तो अब सवाल उठता है कि कि सालों से आरेसेस और बीजेपी ये काम करें और फांडेशन यही है कि तो लड़ाई इसकी स्ट्राटिजी यह है मगर आगे क्या करता है अगर हम कहें कि भईया कॉंस्टिट्यूशन की रक्षा करनी है तो पिर अगला पूचे का भईया हां ठीक है वगर कैसे एक्षन क्या है कॉंस्टिट्यूशन को बचाने का तो दो तीन सिंपल से एक्षन कुझे दिखाई दे रहे हैं सबसे पहला एक्षन कॉंस्टिट्यूशन को बचाने का कि रेजर्वेशन की जो दिवार है 50 परसेंट वाली इसको तोड़कर आटा है क्यूंकि अब आदी 90 परसेंट और जब मैं हिंदुस्तान की सरकार को देखता हूं जो हिंदुस्तान के पूरे बज़ेट को चलाता है नपे आएस अपसर्स इसको चलाते हैं हिंदुस्तान का के बज़ेट का सारा का सारा पैसा हंड्रेट परसेंट पैसा ये 90 लोग डिसाइट करते हैं नपे में से तीन ओविसी हैं आपकी अबादी 50 परसेंट कम से कम नपे में से तीन आपके दलेतों के अबादी 15 परसेंट उनके भी तीन आदिवाजियों के अबादी 8 परसेंट उनका एक अब उससे बात समझ नहीं आती है, नबे और तीन में से बात समझ नहीं आती है, आप finances सी जब बात होती है तब समझ आती है, आपकी अबादी 50% पिठना बड़ वो भी सी, और हिंदुस्तान के budget में, अगर हिंदुस्तान 100 रुपे खश तकता है, तो पांच रुपए का डिसीजन ओभी सी अफसर लेते हैं अब आधी 50% और फाइनेंशल डिसीजन 5% गलत 15% अबादी 100 रुपए में से 1 रुपए का निर्ने वो लेते हैं और आधिवासी 8% 100 रुपए में से 10 पैसे का निर्ने वो लेते हैं तो अगर आब 90% का पूरा फाइनेंशल डिसीजन बेकिंग पावर जोड़ दो तो 100 रुपए में से 6 रुपए 10 पैसे का निर्ने 90 परसें जितुस्तार लेता है चे रुपए 10 पैसे 100 रुपए में से 90 परसें डिसाइब लगता है तो दो चीज़े तो बिल्कुल साथ है और मैंने पार्लिमेंट में कह दिये हैं और वो शुरुआत है पहला कदम यह जो बैरियर है 50% का कि इसको कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया घट बंदन लोग सभा राजय सभा में बद्रेंगे और हम मतब ऐसे वाहिदे नहीं करते हैं आप जानते हों कुछ कहते हैं हम करके दिखाते हैं कि यह हमारा रेप्रेटिशन है हमने कहा कंया कुमारी से शुरू होगी कश्मीर में बंद होगा ख़तम होगी कंया कुमारी से कश्मीर गए तो पहला स्टेफ यह जो फॉल्ट सीलिंग अर्टिपिशल सीलिंग लगा रखी है इसको हटाना है और दूसरा स्टेफ जिसको मैं करांतिकारी स्टेफ कहता हूं जाती जंगर